Hello friends, welcome back to my channel Divya pregnancy help. I hope आप सब बहुत अच्छे से हैं और आपकी गर्भ अवस्था बहुत अच्छे से चल रही होगी। आज की वीडियो मोस्टली उन महिलाओं के लिए है जिनका बहुत सारे डीएम आते हैं, comment आते हैं कि मैडम शादी को दो साल हो गए हैं, अभी तक प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो रही है, क्या करें, कौन से ऐसे काम है जो नहीं करने चाहिए, प्लीज़ बताएं। तो देखिए, ये वीडियो आपने पूरी वॉच करनी है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करनी है, क्योंकि हर एक चीज़ बिल्कुल आपको डिटेल से जानना बहुत ज़रूरी है। कुछ ऐसी गलतियाँ आप करते हो जो कि आपको रिलेशन के तुरंत बाद नहीं करना है, जिससे कि प्रेगनेंसी आपकी कंसीव नहीं होती है। पीरियड्स आपको अगर हर महीने आते हैं, चाहे आपका 21 डे का सर्कल है, 22 दिन का है, 24 दिन का है, 30 दिन का है, जो भी आपका पीरियड सर्कल है, पीरियड्स आपको हर महीने रेगुलर आ रहे हैं, तो आप 110% ईजीली प्रेगनेंसी को कंसीव कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन कौन सी ऐसी गलती है जो कि रिलेशन के बाद तुरंत आपको नहीं करना है, वरना आपको प्रेगनेंसी कंसीव करने में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है। कई महिलाओं को चार साल पाँच साल लग जाते हैं प्रेगनेंसी कंसीव करने में। तो जो जो गलती नहीं करनी है आप वो चीज़ें आज से ही छोड़ दें। नंबर वन, जब आपके पीरियड्स स्टार्ट हों, जैसे आपका पीरियड आज आया है तो कम से कम आपको तीन से चार दिन सर को वॉश नहीं करना है। पीरियड्स टाइम में अगर आप सर को वॉश कर लेते हो, जैसे मान लीजिए आपका पीरियड्स का सेकंड डे है और सर को वॉश कर लिया, तो इससे आपकी जब पीरियड्स आपको आते हैं आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा गर्म होती है, टेम्परेचर बॉडी का बहुत ज़्यादा होता है और आप ऊपर से सर को धो लेते हो तो बॉडी का जो टेम्परेचर है वो ठंडा हो जाता है। अब जब पीरियड्स आते हैं, जो बॉडी के बहुत ज़्यादा डेड सेल हैं, डेड बैक्टीरिया हैं, वो पीरियड्स के थ्रू प्राइवेट पार्ट से बाहर आते हैं, जिसे पीरियड्स बोला जाता है। अब वो अच्छे से क्लीन नहीं हो पा रहा है, यूट्रस आपका अच्छे से साफ नहीं हो पा रहा है, आपने सर को वॉश कर लिया तो वहीं पे आपके पीरियड्स रुक जाते हैं, जो बहाव है वो कम हो जाता है। तो अब आपका जब पीरियड्स ही अच्छे से साफ नहीं आया, पीरियड्स ही अच्छे से सारे डेड सेल नहीं निकले, तो अगली बार यानी कि नेक्स्ट मंथ आप प्रेगनेंसी को कैसे कंसीव करोगे, नहीं कर पाओगे। रीज़न, आपका यूट्रस अच्छे से क्लीन नहीं हो पाया। हर महीने एक एग बनता है और जब वो एग फूटता है तो क्या कंसीव होता है, आपको पीरियड्स आते हैं। ठीक है, जब एग और स्पर्म मिलता है तो इम्प्लांटेशन की प्रक्रिया शुरू होती है। लेकिन इम्प्लांटेशन कब फेल हो जाता है, जब आप पीरियड्स टाइम में सर को वॉश कर देते हो गलत टाइम पे। ये तो हो गया पीरियड्स के तुरंत बाद सर को वॉश नहीं करना है। जब पीरियड्स आए तो कम से कम आप तीसरे या चौथे दिन सर को धोएं, क्योंकि कम से कम तीन दिन में आपका जो डेड सेल है, बैक्टीरियाज है, सारी जो गर्म चीज़ें हैं वो बॉडी से बाहर निकल जाती हैं। तो चौथे दिन आप सर को वॉश करें, क्योंकि बहुत सारे comment आते हैं सर को वॉश कब करना है, तो चौथे दिन करना है आपने सर को वॉश। और इसके साथ जब पीरियड्स आपके आने वाले हो, सपोज़ आप वेट कर रहे हो कि पीरियड्स अभी आएंगे और तीन दिन बचे हैं, चार दिन बचे हैं, उस टाइम पर भी आपको ऐसा नहीं करना है कि सर को वॉश कर लेना है। सपोज़ आपका कल पीरियड आना है और आपने आज सर को वॉश कर लिया, तो आपने देखा होगा ना पीरियड्स आपके उसी दिन आ जाते हैं, या शाम तक आ जाते हैं या रात तक आ जाते हैं। होता है ना, मेरे साथ ये चीज़ होती है और बहुत सारे लोगों के साथ ये चीज़ होती है। जिस दिन पीरियड्स या आगे पीछे आने वाले हों और उससे एक या दो दिन पहले सर को वॉश कर लिया तो आपके पीरियड्स उसी दिन आ जाते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि आपका यूट्रस बहुत ज़्यादा, देखिए आप सोचते हो कि मुझे इस बार प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी। ये छोटी छोटी बातें ही हैं जो कि इम्प्लांटेशन की प्रक्रिया को फेल कर देती हैं। आपका गर्भ पूरा निर्धारित हो रहा है, संचारित हो रहा है किसके लिए? गर्भ अवस्था को जनरेट करने के लिए। लेकिन आप उस टाइम पे सर को गलत टाइम पे वॉश कर देते हो, जिससे प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती और आपको पीरियड्स आ जाता है। तो पीरियड्स आने वाले हों तब भी आपको सर को वॉश नहीं करना, और जब पीरियड्स चल रहे हों तो तीसरे या चौथे दिन सर को वॉश करना है कम से कम, तभी आपकी पीरियड्स की जो कहते हैं ना सारा जो गंदा चीज़ होती है, गंदे बैक्टीरियाज होते हैं, तभी बॉडी से अच्छे से निकलेंगे और तभी आपका प्रेगनेंसी कंसीव होगी। देखिए, जब पीरियड्स आते हैं तो आपकी बॉडी से, आपके प्राइवेट पार्ट से बहुत सारा ब्लड निकलता है, वो आपकी बॉडी का गंदे बैक्टीरियाज होते हैं, डेड सेल होते हैं जो कि पीरियड्स के रूप में बाहर आता है और उसको आना बाहर बहुत ज़रूरी है, तभी आप प्रेगनेंसी को अच्छे से कंसीव कर पाओगे। ठीक है, तो पहली गलती ये सुधारनी है। दूसरी गलती, जब आप रिलेशन बनाते हो तो क्या करते हैं कई महिलाएं, जब ओव्यूलेशन टाइम पीरियड चल रहा होता है तो खासकर उस टाइम पे रिलेशन बनाए, और उस टाइम पे जब आप रिलेशन बनाते हो, संभोग करते हो, तो आपको एकदम से उठना नहीं है। कई महिला क्या करते हैं, रिलेशन बनाए एकदम से उठ के वॉशरूम चली गई, तो ऐसा नहीं करना है। संबंध बनाने से पहले, रिलेशन बनाने से पहले आपको वॉशरूम हो आना है ताकि आपको बाथरूम का प्रेशर ना रहे। कई महिलाओं का ऐसा होता है ना, यूरिन आ रहा है और लेकिन यूरिन जाती नहीं है, तो कंफर्टेबल आप रिलेशन नहीं बना पाती हैं, आपका दिमाग यूरिन पर रहता है, जिस करके अच्छे से रिलेशन नहीं बनता और जो स्पर्म होता है वो अंडे से नहीं मिलता। जब तक स्पर्म अंडे से नहीं मिलेगा तब तक प्रेगनेंसी की प्रक्रिया नहीं शुरू होगी। इसीलिए जब भी आप रिलेशन बनाएं तो सबसे पहले आप यूरिन होके आएँ ताकि आप कंफर्टेबल रिलेशन बना सकें। उसके बाद जब रिलेशन बनाएं तो अपने कमर के नीचे एक पिल्लो रख लें ताकि जब आप रिलेशन बनाएं तो जो स्पर्म होता है वो अच्छे से अंदर चला जाए। अब कई क्या होते हैं, कई रीज़न होता है कि महिला को कोई प्रॉब्लम नहीं है, महिला का सब ठीक है, बट जो प्रॉब्लम है वो जो पुरुष का स्पर्म है उसके शुक्राणु से है कि उसके शुक्राणु बहुत ज़्यादा वीक है या बहुत ज़्यादा पतला है, जिस करके वो अंदर नहीं अच्छे से जा पाता। अंदर नहीं जब तक जाएगा तो ऑब्वियस सी बात है प्रेगनेंसी की प्रक्रिया कैसे शुरू होगी। तो उसके लिए मैं तभी कह रही हूँ, अपने कमर के नीचे एक आपने पिल्लो रखना है और जब आप रिलेशन बनाते हैं तो आप कम से कम आपने 20 मिनट लेटे रहना है, एकदम से उठना नहीं है। और हो सके तो पैरों को ऊपर करें ताकि जो स्पर्म है वो अच्छे से अंदर जाए और जो प्रक्रिया है प्रेगनेंसी की वो शुरू हो। जब अंडे और स्पर्म का मिलन होगा तभी प्रेगनेंसी की प्रक्रिया शुरू हो सकती है, तभी इम्प्लांटेशन की प्रक्रिया शुरू होगी। तो जब आप ओव्यूलेशन टाइम पीरियड पर रिलेशन बनाते हैं तब भी आपको सर को वॉश नहीं करना है, वेट करना है, कम से कम तब तक वेट करना है जब तक आपका ओव्यूलेशन टाइम पीरियड चल रहा है, उसके बाद ही आपने सर को वॉश करना है। तो ये बात आपने ध्यान रखनी है। देखिएगा आपको 110% प्रेगनेंसी कंसीव होगी। ये छोटी छोटी बातों का ध्यान रखोगे ना तो सच बता रही हूँ आपको कोई भी चीज़ की आवश्यकता नहीं पड़ेगी कि आपने कोई ट्रीटमेंट लेना है या कोई दवाई खानी है, आपको ऐसी नेचुरली प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी। बट ये चीज़ें आपको करनी है, ठीक है।
अब बात करते हैं कि बहुत सारी महिलाएं ये भी डीएम करती हैं कि मैम हम रिलेशन बनाते हैं और 20 मिनट लेटे रहते हैं, बट हम तो सो ही जाते हैं, बट हमारा फिर भी प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती। तो देखिए, जो शुक्राणु होते हैं ना, स्पर्म के जो शुक्राणु होते हैं वो 24 घंटे तक एक्टिवेट रहते हैं। तो ऐसा नहीं कि आपने पूरी रात लेटे रहना है, अपने अपने आप को हाइजीनिक से भी बचाना है। अब कैसे बचाना है? अब देखिए, आपने रिलेशन बनाया, रिलेशन बनाने के बाद 20 मिनट या आधा घंटा कम से कम आप लेटे रहोगे कमर के नीचे पिल्लो लगा के। उसके बाद आपने उठना है, आधे घंटे के बाद अच्छे से वॉशरूम जाना है, अपने आप को क्लीन करना है, प्राइवेट पार्ट को वॉश करना है ताकि कोई भी आपको इन्फेक्शन ना हो। क्योंकि क्या होता है, जब आप रिलेशन बनाते हो तो जो स्पर्म होता है वो कहाँ पे रह जाता है, बच्चेदानी के मुंह पे रह जाता है, जिससे आपको कोई ना कोई फंगल इन्फेक्शन या कोई भी ईचिंग की कोई प्रॉब्लम वो हो सकती है, जो कि प्राइवेट पार्ट पे होती है तो वो गलत होती है। इससे भी कई बार रीज़न हो जाता है कि प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है और बहुत सारी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, आपको यूटीआई की प्रॉब्लम हो सकती है। यूटीआई की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा परेशानी देती है, तो ऐसा नहीं करना है, कम से कम आधा घंटा लेटना है, उसके बाद आपने अपने आप को क्लीन कर लेना है, उसके बाद सोना है अपने आप को साफ़ करके, क्योंकि सफाई रखनी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी इन्फेक्शन होती है तो प्रेगनेंसी के लिए भी वो बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम बन सकती है। ठीक है, ये तो हो गई बात कि रिलेशन बनाने के बाद आपने क्या करना है और क्या नहीं करना है। अब सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, जब आपके पीरियड्स आने वाले हों तब क्या सर को वॉश कर सकते हैं? तो तब भी आपको सर को वॉश नहीं करना है, पीरियड्स टाइम को नोट करना है। पीरियड्स टाइम अगर तीन दिन के बाद है तब भी सर को वॉश ना करें, वेट करें, क्योंकि कई बार इम्प्लांटेशन की प्रक्रिया पेट में शुरू हो जाती है, यानी कि जो बच्चा है वो गर्भ की दीवार से चिपक रहा होता है और वहीं पर आप सर को वॉश कर देते हो, जिससे यूट्रस में संकुचन शुरू हो जाता है और आपको पीरियड्स आ जाते हैं। जब भी आपने देखा होगा बॉडी जब बहुत ज़्यादा गर्म होती है, ऊपर से आप सर पे पानी पा लेते हो तो बॉडी आपकी ठंडी हो जाती है, तो जो आपका यूट्रस है वो दोबारा से क्या हो जाता है, ठंडा हो जाता है, जिससे संकुचन की प्रक्रिया शुरू हो जाती है और जो इम्प्लांटेशन है वो फेल हो जाता है। यानी कि जो गर्भ में बच्चे की जो दीवार है गर्भ में बच्चा उससे चिपकता है, लेकिन आप सर को वॉश कर लेते हो जिससे कि वो पीरियड्स के रूप में बाहर आ जाता है और आपको पीरियड्स आ जाते हैं। तो ये इम्प्लांटेशन की प्रक्रिया फेल माना जाता है। इसीलिए रिलेशन से पहले, यानी कि जो पीरियड्स जब आए, पीरियड्स ख़त्म हो जाए, उसके चौथे दिन आपने सर को वॉश करना है। उसके बाद ओवुलेशन टाइम पीरियड पर रिलेशन बनाना है। ओवुलेशन टाइम पीरियड पर कभी भी सर को वॉश ना करें, उससे पहले कर ले, लेकिन ओवुलेशन टाइम पीरियड पे ना करें। और पीरियड जब आने वाले हो तब भी आपने सर को वॉश नहीं करना है। उसके बाद जब आपको लगता है कि अब पीरियड्स हमारे नहीं आए, फिर सर को आप वॉश कर सकते हो और एक हफ्ते के बाद टेस्ट करिएगा, आपकी रिपोर्ट पक्का 110% पॉजिटिव आएगी और आपने प्रेगनेंसी को कंसीव कर लिया होगा। तो I hope आपने आज की वीडियो से बहुत ज़्यादा नॉलेज मिली होगी। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके गर्भवती महिलाओं के साथ ज़्यादा ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि वो भी प्रेगनेंसी का सुख प्राप्त कर सके। Bye bye.